दोस्तों, क्या आपके घर में भी चींटियाँ निकल रही हैं? तो ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर देखिए, ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। अगर आपके घर में चींटियाँ निकल रही हैं तो आपको अत्यंत धन लाभ होने वाला, आपके जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है। तो दोस्तों, बने रहिए वीडियो में। मैं पूजा आपकी दोस्ती भक्ति में शक्ति चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, यदि आपके घर में चींटियाँ निकल रही हैं तो आइए हम आपको बताते हैं कि हमारे जीवनचर्या में जो दैनिक जीवन में हमारे घर में जीव जंतु रहते हैं उनसे हमें कितना अत्यंत लाभ हो सकता है और कितना अत्यंत हमें नुकसान हो सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि अगर आपके घर में चींटियां निकल रही हों तो आपके जीवन में आने वाली किसी बात को लेकर वो संदेशा देती हैं। घरों में चींटियां निकलना वैसे आमतौर समझा जाता है, हम गौर नहीं करते, लेकिन ये कोई बड़ी घटना के बारे में संकेत देती रहती हैं। चींटियां घर के ऊपर की ओर जा रही हों, जब अगर आपके घर में चींटियां घर के ऊपर जा रही हों या नीचे की ओर जा रही हों तो इसके अलावा आपके घर में आई चींटियों को कुछ खाने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या वो कई घटना को केंद्रित होना माना जा सकता है। तो आइए हम बात करते हैं कि यदि आपके घर में लाल चींटी आ रही है या काली चींटी आ रही तो उसका अलग-अलग सं, वो अलग-अलग संकेत बताती हैं। तो आइए हम जानते हैं कि लाल चींटी के आने से क्या होता है और काली चींटी के आने से क्या होता है। तो दोस्तों, यदि आपके घर में लाल काली चींटी आ रही हो तो शुभ और अवसर वाला समय आने वाला संकेत देता है। काली चींटी सामान्य तौर पर घरों में चलती हुई दिखाई देती है, लेकिन कई बार लोग काली चींटी को शक्कर, आटा, खाद्य पदार्थ, भोजन डाल देते हैं। काली चींटी को खाना खिलाना शुभ माना जाता है। अगर वो चावल के भरे पात्र से यानी बर्तन से चींटियां निकल रही हों तो ये अत्यंत शुभ संकेत होता है। इसी प्रकार से अगर कुछ ही दिनों में आपको धन और अवसर का लाभ होने वाला होता है, ये संकेत देता है। और इस प्रकार से व्यक्ति की आर्थिक स्थिति अच्छी होने वाली जा रही होती है। इस प्रकार से काली चींटी आने का भौतिक सुख और चीज़ों में शुभ संकेत माना जाता है। इस प्रकार से अगर आपके घर में लाल चींटी दिख रही हो तो वो उससे सावधान हो जाएं। अगर आपके घर में कहीं भी लाल चींटी दिखाई दे रही हो तो सावधान हो जाएं आप। लाल चींटी अशुभ संकेत मानी जाती है। भविष्य में जैसे परेशानी, विवाद, धन से खर्चा होने का संकेत भी चींटियां बताती हैं। अगर आपके घर में लाल चींटियां आ रही हैं तो ये सभी अशुभ काम आपके साथ हो सकते हैं। लेकिन अगर लाल चींटियों के मुंह में अंडा लेकर घर से जा रही हूँ तो ये अच्छा संकेत के रूप में देखा जा सकता है। चींटियों को खाने के लिए खाद्य पदार्थ डालना चाहिए। अगर चींटियां आपके घर में भूखी रहेंगी तो ये भी अशुभ संकेत माना जाता है। तो निश्चित दिशाओं में यदि आपके घर में चींटियां आती हैं तो एक निश्चित दिशा से आपके घर में यदि चींटियां आती हैं तो आपके लिए ये शुभ संकेत हो सकता है। दरअसल काली चींटी आपके घर में उत्तर दिशा से आती है तो आपके लिए शुभ संकेत होता है और अगर दक्षिण दिशा से आ रही है तो ये आपके लिए अत्यंत फायदेमंद होगा। पूर्व दिशा से चींटी आ रही है तो ये सकारात्मक सूचना आपके घर में आ सकती है। यदि पश्चिम दिशा से चींटी आ रही है आपके घर में तो आपकी यात्रा बाहर योग्य बन सकता है, आपका यात्रा योग बन सकता है। काली चींटी का अगर आपके घर में इस प्रकार से वातावरण हो रहा है तो आपके लिए अत्यंत शुभ प्रतीत हो सकता है। तो दोस्तों, जैसा कि हमने बताया कि लाल चींटी यदि मुंह में लेके, मुंह में अंडा लेके जा रही है तो ये भी आपके लिए अत्यंत शुभ होगा। यदि आपके घर में काली चींटी है तो समझ लेना आपके भाग्य बदलने वाले हैं और आपके जीवन की तरक्की बढ़ने वाली है। तो दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक और एक सब्सक्राइब अवश्य कर लेना। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।